Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital Swaroop Nagar Kanpur. मैं बात करूंगा आज के fatty liver को रिवर्ट करने के लिए या इसको प्रोग्रेशन को रोकने के लिए क्या MEAL TIMING इंपॉर्टेंट है। तो आज मैं MEAL TIMING एंड मील के डिफरेंट एस्पेक्ट्स के बारे में बात करूंगा as far as fatty liver is concern. Now अगर हम टाइमिंग की बात करें, कोई स्पेसिफिक डाइटरी गाइडलाइंस नहीं है। जो MEAL TIME की रिकमेंडेशन से कोई स्पेसिफिक रिकमेंडेशन नहीं है, कोई फिक्स शेड्यूल है ऐसा कोई फिक्स शेड्यूल नहीं है कि क्या इसे फॉलो किया जाना चाहिए। जो लाइफस्टाइल चेंज है उसको आपको टेलर करने की जरूरत है, डिपेंडिंग अपॉन कि आपको कितना वेट लॉस करने की जरूरत है fatty liver को रिवर्ट करने के लिए। तो आपको वेट लॉस करने की जरूरत है अगर fatty liver को रिवर्ट करना है, और जो वेट लॉस को इंड्यूस करना है तो उसके हिसाब से आपको अपनी diet, उसका TIMING, उसकी अमाउंट, उसको टेलर करने की जरूरत है। नाउ अगर हम मोस्ट ऑफ द पीपल को देखें तो उनको तीन तो मील चाहिए और इसके अलावा एक या दो बार छोटे-छोटे अमाउंट में स्नैक्स की जरूरत पड़ती है। ये बात बिल्कुल सही है। जब आप इतना खाना खाते हैं तो आपको एडिक्वेट न्यूट्रिशन मिलता है, लेकिन आपको ओवर ईटिंग को अवॉइड करने की जरूरत है। अगर बेसिक फैक्ट को आप ध्यान में रखेंगे तो आपको फायदा मिलेगा, इन द सेंस कि आपके जो मील हैं या स्नैक्स आप जो यूज करते हैं उसमें प्रोटीन जरूर होना चाहिए और उसमें फाइबर जरूर होना चाहिए। अगर प्रोटीन एंड फाइबर आप इस्तेमाल करेंगे तो दो चीजें होंगी। नंबर वन, आपका जो स्टमक है या टमी है वो ज्यादा देर तक फुल रहेगी तो आप ओवर ईट नहीं करेंगे। इसके अलावा जो लार्ज जो शुगर की स्विंग होती है ब्लड शुगर के लेवल में वो नहीं होंगी, और वो नहीं होंगी तो आपका मेटाबॉलिज्म स्टेडी होगा और आप सब्सिक्वेंटली जो ओवर ईट करते हैं या क्रेविंग होती है तो वो आपको नहीं होगी। नाउ जो रिकमेंडेड आई मीन, uh, diet है उसको ध्यान से देखिए, इस प्लेट को आप ध्यान से देखिए, इसे जरूर फॉलो करने की कोशिश करिए। अगर आप प्लेट मेथड को फॉलो करते हैं तो ये डेफिनेटली आपको हेल्प करेगी। जो आपकी जो प्लेट है उसका जो आधा हिस्सा है उसको आप ध्यान से देखिए, इसमें नॉन स्टार्ची वेजिटेबल्स होने चाहिए। इसका एक चौथाई जो हिस्सा है उसमें लीन प्रोटीन होना चाहिए, जैसे व्हाइट मीट है, चिकन है, फिश है, टर्की है। और एक क्वार्टर जो हिस्सा है उसमें स्टार्ची वेजिटेबल या होल ग्रेन्स होने चाहिए। तो इसलिए आपकी जो प्लेट है उसको ध्यान से देखिए, इसमें फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, जिसने 50% को ऑक्यूपाई किया, वन फोर्थ यानी 25% प्रोटीन ने ऑक्यूपाई किया, इन 25% में ग्रेन्स चले गए हैं आपके, या आप जो अनाज यूज करते हैं वो उसमें चला गया। तो 50% में तो वेजिटेबल है, फ्रूट्स है। इस सच्चाई को आपको समझने की जरूरत है।
नाउ जरा कुकिंग टिप्स को ध्यान से देखिए जो fatty liver रिवर्सन के लिए रिकमेंड की हुई है। Grilling is suppose to be the best. इसके अलावा जो बेकिंग है, ब्रॉयलिंग है, पोचिंग है या सॉटिंग है, इस तरह की जो मेथड्स हैं they are suppose to be better than deep frying. जो आप तल तल के खाते हैं, कढ़ाई में तल के खाते हैं, उनकी बजाय आपको ग्रिल, बेक या सॉट करके खाना चाहिए। ये आपको हेल्प करेगा। This should be the method for cooking. Now cooking जो टिप्स हैं उनमें ध्यान से देखिए कि आपको कौन सा ऑयल यूज करना चाहिए। अगर हम ऑयल की बात करें तो आपको वो ऑयल चाहिए जिसमें अनसैचुरेटेड फैट होते हैं। इसका मतलब extra virgin olive oil is number one, followed by avocado oil, followed by canola oil. जो एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल है वो अवेलेबल है मार्केट में and possibly this is the one which is the best. जो सैचुरेटेड फैट्स हैं like butter, cream, full fat milk, इनको हमेशा अवॉइड करने की जरूरत है। जो आप मक्खन लगा लगा के खाते हैं, जो मक्खन में आप तल के खाते हैं, ये शायद आपके fatty liver के लिए ठीक नहीं है। तो जो हेल्दी diet है जो वेट लॉस इंड्यूस करेगी, ये बात बिल्कुल सही है कि आपका जो fatty liver है उसको रिवर्ट करेगी, इसके प्रोग्रेशन को रोकेगी। इसके अलावा अगर वेट लॉस हुआ तो आपका बीपी बेहतर कंट्रोल होगा, आपका कोलेस्ट्रॉल बेहतर कंट्रोल होगा, आपके ट्राइग्लिसराइड बेहतर कंट्रोल होंगे, आपके ब्लड शुगर बेहतर कंट्रोल होगी अगर आपका वेट नीचे की तरफ आता है तो। Now there are certain diets जो fatty liver के लिए अलग-अलग स्टेज पर रिकमेंड हुई। Number one is the Mediterranean diet. ये वास्तव में ऐसी diet है जो इजीली फॉलो की जा सकती है एंड fatty liver को रिवर्ट करने की ताकत रखती है। The second one is the DASH diet. जो डैश diet है ये भी आपका जो fatty liver है इसको रिवर्ट करने की ताकत रखती है। ऐसे ही एक लो कार्बोहाइड्रेट diet है जो fatty liver को रिवर्ट करने की ताकत रखती है, प्लस आपके वेट को नीचे की तरफ लाती है। The people who have diabetes mellitus, ऐसा माना जाता है कि अगर वो कीटो diet फॉलो करते हैं फॉर सम टाइम तो उनको ब्लड शुगर के कंट्रोल प्लस जो fatty liver रिवर्सन है उसमें उनको हेल्प मिलती है। तो अगर हम ध्यान से देखें कि जिन लोगों को डायबिटीज है और साथ में fatty liver है और वो वेट लॉस या किसी तरह की diet पे हैं, तो हम उनको अपनी जो ब्लड शुगर है वो रेगुलरली मॉनिटर करने की जरूरत है। क्योंकि जब आप इस तरह की कोई diet फॉलो करते हैं, आपका वेट लॉस होता है, तो over a period of time इस चीज का डर रहता है कि आपकी ब्लड शुगर कहीं लो ना होने लगे। And it is quite possible कि अगर वेट लॉस हुआ तो आप जो भी एंटी डायबिटिक मेडिसिन ले रहे हैं उनकी डोज को आपको रिड्यूस करने की जरूरत हो सकती है। तो अगर हम ध्यान से देखें कि कोई भी diet ऐसी नहीं हो सकती है fatty liver की जो हर एक यूनिवर्सली रिकमेंड की जा सके कि ये diet है और कोई भी खाएगा तो उससे इनका वेट भी कम हो जाएगा और fatty liver रिवर्ट हो जाएगा। ये आपका जो ईटिंग प्लान है जो इंड्यूस करता है वेट लॉस और जो ओवरऑल आपकी लाइफस्टाइल को चेंज करता है, अल्टीमेटली वो आपको हेल्प करता है। तो आपको वेट लॉस इंड्यूस करने के लिए diet चाहिए, लाइफस्टाइल में चेंज चाहिए, तभी जाके आपका जो fatty liver है वो वास्तव में रिवर्ट होगा।
और किस व्यक्ति के लिए कौन सा diet प्लान काम करता है वो उस इंडिविजुअल को ही समझ में आएगा, और उसके लिए जरूरी है कि आप अपने डाइटिशियन से बात करें। They will be able to tell you कि ये पर्टिकुलर diet प्लान है जो आपके वेट को कम करेगा एंड आपका जो fatty liver है उसको रिवर्ट करने की ताकत रखेगा। और जो भी diet प्लान है उसमें एक चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, that is sustainability and the flexibility. मैं आपको एक diet प्लान बना के दूं कि रोज नाश्ते में यही लेना है, रोज लंच में यही खाना है, रोज डिनर में यही खाना है, तो ये बहुत दिन तक नहीं चल, चल पाएगा। ये आप अगर इसमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है तो ये सस्टेन हो ही नहीं पाएगा। तो sustainability and flexibility are two issues which are important. किसी भी diet को लंबे समय चलना है तो उसको बिल्कुल ऐसा आयरन रॉड जैसा स्टिफ नहीं किया जा सकता है। तो जो अगर हम फूड आइटम्स को देखें तो ऐसा कोई भी फॉरबिडन फूड नहीं है जो आपको इस्तेमाल नहीं करना है as far as the fatty liver reversion is concerned. And जो हेल्दी जो फूड चॉइसेस हैं they are important, उन्हें आपको फॉलो कर, फॉलो करना चाहिए। और जो diet है उस सस्टेनेबल बनाने की जरूरत है। जो diet में आप चेंज करें उसको स्लोली करें, उसको टाइम दें, जो सब्स्टिट्यूशंस हैं उनको धीरे-धीरे बढ़ाएं, and over a period of time जो अनहेल्दी फूड चॉइसेस हैं उनको अलग करें और जो हेल्दी फूड चॉइसेस हैं उनको इंप्रूव करें। Over a period of time आप देखेंगे आपकी एनर्जी का लेवल बेटर होगा, आप अपने आप को ओवरऑल हेल्दी महसूस करेंगे। एंड वास्तव में ये जो चीज है आपको धीरे-धीरे बढ़ाने की जरूरत है। नाउ इस तरह की diet आपकी होना चाहिए कि आप जिसे आप घर में इस्तेमाल कर सकें, आप अपने वर्क प्लेस पे इस्तेमाल कर सकें। It has to be flexible and easy, तभी ये सस्टेन हो पाएगी। अदरवाइज आप इस तरह की जो diet है उसको लंबे समय तक नहीं चला पाएंगे। जो diet है वास्तव में होल फूड्स पर बेस्ड होनी चाहिए, तो वो हमेशा आपको हेल्प करेगी। नाउ जो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं like fats, carbohydrates and I mean, uh, proteins, ये कितने इस्तेमाल करने चाहिए वो इस पर डिपेंडेंट है कि आपकी एज क्या है, आपका एक्टिविटी का लेवल क्या है, आपका वेट क्या है, आपका प्री एग्जिस्टिंग कोई डिजीज तो नहीं है। इसके अलावा जो आपकी करंट ईटिंग हैबिट्स हैं एंड फूड कंपोजिशन है, इस पर डिपेंड करेगा कि आपकी जो diet है उसमें वास्तव में क्या चेंज होने की जरूरत है। लेकिन जो बेसिक फैक्ट है वो वास्तव में आपको समझने की जरूरत है। जो भी diet प्लान आप फॉलो करते हैं फॉर fatty liver रिवर्सन के लिए, वो इस तरह का diet प्लान होगा जो वास्तव में आपका स्टेडी वेट लॉस करे। इसमें जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो डेंस होल फूड्स होने की जरूरत है, जो सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स हैं उनको रिड्यूस करने की जरूरत है, जो प्रोसेस्ड फूड्स हैं उनको बंद करने की जरूरत है, और आइटम्स जिसमें शुगर ऐड हुई हुई है ज्यादा उसको अलग करने की जरूरत है। तभी आप fatty liver disease को रिवर्ट करने की दिशा में ले पाएंगे।
तो ये जो diet चेंजेस हैं और बिहेवियरल जो मॉडिफिकेशन है ये इंपॉर्टेंट है, जो fatty liver से आपको दूर रखेगा। एक्सरसाइज इज इंपॉर्टेंट जो fatty liver से आपको दूर करेगा। एंड गोल सेट करने की जरूरत है कि मेरा ये करंट वेट है और मेरा ये एक्सपेक्टेड वेट है और मुझे ये प्लान है कि मुझे इस वेट पर पहुंचना है, तभी आप गोल सेट करेंगे, तभी आप वेट कम कर पाएंगे, तभी आपका fatty liver भी कंट्रोल होगा। और हेल्दी liver जो लाइफस्टाइल है उसके चलते ही ये पॉसिबल हो पाएगा। एंड जो हेल्दी लाइफस्टाइल है उसको कल पर नहीं छोड़ा जा सकता है। जो हेल्दी लाइफस्टाइल है that has to start from today. तो fatty liver को अगर रिवर्ट करना है तो आपको एक diet प्लान तैयार करना पड़ेगा। जो diet प्लान तैयार करना पड़ेगा वो वैसा होना पड़ेगा जो सस्टेनेबल हो और फ्लेक्सिबल हो। कोई भी diet प्लान ऐसा है जो बिल्कुल फिक्स है वो बहुत लंबे समय तक नहीं चल पाएगा। तो diet प्लान आपका जो तैयार होगा उस डाइटिशियन की मदद से तैयार करिए कि आपका करंट वेट कितना है और आपका एक्सपेक्टेड वेट कितना होना चाहिए और उसमें कितना आपको वेट लॉस करना है, उसके हिसाब से आप अपना diet प्लान बनाइए, उसके साथ में एक एडिक्वेट एक्सरसाइज करिए, फूड चॉइसेस को इंप्रूव करिए, तभी आपका वेट लॉस होगा। और जब वेट लॉस होगा तभी आपका fatty liver धीरे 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 रिवर्ट होगा। और लाइफस्टाइल का जो मैनेजमेंट है उसको स्टार्ट करने के लिए आपको आज ही करने की जरूरत है, कल पर इसे नहीं छोड़ा जा सकता। अगर fatty liver disease के diet प्लान को समझने में यह वीडियो आपको हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं dr v k mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.